नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी को फिर से एक बार शांती ज्यान यूट्यूब चैनल में तो दोस्तों हमारा आज की कहानी है पती को खुश कैसे रखे यदि आप सोचते हैं कि केवल पत्नी ही नाराज होने का अधिकार रखती है या फिर उन्हें ही मनाया जाता है तो आप गलत है दरसल पती भी पत्नी से नाराज हो सकते हैं या फिर उदासीन रवया अपना सकते हैं शादी के बाद केवल एक स्त्री के जीवन में ही बदलाव नहीं आता है बलकि एक पती भी कई तरह के बदलावों का सामना कर रहा होता है ऐसे में आप यदि पती को खुश करने के तरीके खोज रही हैं या फिर आप जानना चाहती हैं कि पती को किस तरीके से खुश किया जाए या फिर उसके उपाय क्या हैं तो आज वह सब आपको इस लेख में जानने को मिलेंगे इस लेख में आपको एक दो नहीं बलकी कई ऐसे तरीके जानने को मिलेंगे जिनकी सहायता से आप अपने पती को आसानी से खुश कर सकती है पती को खुश कैसे रखे? यदि किसी महिला का पती खुश नहीं है या फिर वह उससे नाराज है तो फिर कोई भी काम आसानी से नहीं बन पाता है ऐसे में यदि आप चाहती हैं कि आपके पती आपसे खुश रहे और आपका घर परिवार बसा रहे तो आपको अपने पती को कीच खास तरीकों से खुश रखना चाहिए ऐसे में आप अपने पती को किन तरीकों से खुश रख सकती हैं यह बहुत मायने रखता है पती को खुश रखने के आसान तरीके जिस प्रकार पत्नियों को खुश करना कठिन होता है, ठीक उसी प्रकार पतियों का स्वभाव भी अलग-अलग होता है, लेकिन उन्हें खुश करने के तरीके लगभग समान ही है ऐसे में आप अपने पती को खुश करने के लिए हमारे बताये गए तरीकों को अपना सकती है आईए जाने पती को खुश करने के सरल तरीकों के बारे में विस्तार सहित पती को खुश रखने के आसान तरीके नमबर एक पती का स्वभाव समझे नमबर दो पती को सम्मान दे नमबर तीन पती के घरवालों को भी दे सम्मान नमबर चार घर को अच्छे से संभाले नमबर पांच खाने में हो स्वाद नमबर चैर पती की पसंद नापसंद का ध्यान रखे नमबर साथ पती पर बेवज़ शक ना करे नमबर आठ घर की हर समस्या बताना नहीं है जरूरी